पुराने से पुराने दर्द को ये तुरंत आराम कर देता है ये स्प्रे। और जैसे कि जोड़ों का दर्द हो, कमर का दर्द हो, पीठ का दर्द हो या कंधे का दर्द हो या फिर हम कह सकते हैं मांसपेशियों में खिंचाव की समस्या आ गई हो तो वहाँ पर इस स्प्रे को लगाया जाता है। ये स्प्रे तुरंत हो रहे दर्द को ठीक करने का काम करता है। और हम इस स्प्रे का उपयोग कहाँ कहाँ पर कर सकते हैं, किस प्रकार के की दर्द की समस्या रहती है, तब तो डॉक्टर के द्वारा ये स्प्रे लगाने के लिए दिया जाता है। इसके बारे में पूरा डिटेल से आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। इसे दिन में कितनी बार लगाना है, कहाँ और किस प्रकार के दर्द की समस्या में इसे हम लगा सकते हैं, चलिए जान लेते हैं। पुराने से पुराना दर्द हो या जैसे गठिया का दर्द हो, हाथ का दर्द हो, कंधे का दर्द हो, सिर का दर्द हो या फिर एक प्रकार से हम कह सकते हैं कई सालों से आपके बॉडी में दर्द बना रहता है, जिसकी वजह वजह से आपको काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, तो इस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये ऑयल लगाने के लिए दिया जाता है। फिर आप जैसे कि क्रिकेट खेल रहे हैं या फिर मैच खेल रहे हैं, आपको मोच आ जाता है आपके पैरों में, हाथों में, तो उस समय ये स्प्रे आप कर सकते हैं, जिससे आपको तुरंत आराम मिलता है। या फिर आपके मांसपेशियों में काफ़ी लंबे समय से दर्द बना रहता है, वो किसी भी कारण से हो, जैसे कि लाठी डंडा का चोट हो चोट हो या फिर गिरे परे का चोट हो, या फिर आपकी क्रिकेट खेलने की वजह से आपके हाथ पैर में कहीं पर फ्रैक्चर हो जाता है, उसकी वजह से वहाँ पर काफ़ी दिन बाद भी दर्द बना रहता है, तो इन सारी दर्द को ये ठीक करता है। रूमेटॉइड अर्थराइटिस के कारण वहाँ पर दर्द की समस्या रहती है, तो इस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये स्प्रे लगाने के लिए दिया जाता है। या फिर आप जैसे कोई काम कर रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं या फिर आप कह सकते हैं फुटबॉल खेल रहे हैं या किसी भी कारण से कोई भी आप अपना काम कर रहे हैं, उसकी वजह से आपके हाथ में या आपके उंगलियों में किसी प्रकार का चोट लग जाने के कारण वहाँ पर काफ़ी दिनों से या फिर दर्द की समस्या रहती है, तो उस समय डॉक्टर के द्वारा ये स्प्रे लगाने के लिए दिया जाता है, जिससे तुरंत आराम मिल जाता है। चलिए अब इस अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट जान लेते हैं। जैसे कि आप ये स्प्रे करने के बाद में वहाँ पर जल जलन की समस्या हो सकती है, वहाँ से ईचिंग की समस्या हो सकती है, या फिर हम क्या कह सकते हैं कि आपको रेडनेस वहाँ पर आ जाएगी, स्वेलिंग की समस्या रहेगी, वहाँ पर आपको रेडनेस देखने को मिल सक मिल सकता है। तो ये कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट कुछ लोगों में देखा गया है। कि ये स्प्रे आप दिन में दो से तीन बार अप्लाई कर सकते हैं जहाँ पर आपको समस्या है, जैसे कि गार्ड गठिया या बॉडी के किसी भी पार्ट में आपको दर्द की समस्या है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर इसके अलावा अगर आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी है तो अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी दवा, कोई भी इंजेक्शन आप अपनी मर्ज़ी से उपयोग ना करें।